चाहते हैं कि हमारे उत्तर प्रदेश और देश में डबल इंजन की सरकार चल रही है और तीसरा इंजन यहाँ की नगर पंचायत का था। हमारी नगर की जनता पिछले कई वर्षों से लगातार परेशान है। है और अगर हमें आशीर्वाद मिलता है तो हम सबसे पहले पेयजल की व्यवस्था, सड़कें और बिजली को सुचारू रूप से यहाँ नगर में संचालन कराने का काम करेंगे।
नमस्कार, स्वागत है आपका News BK में। मैं हूं आपके साथ नवीन विश्वकर्मा। दर्शकों, इस समय निकाय चुनाव जोरों पर है। सभी प्रत्याशी अपने अपने मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि अगर वह जीतते हैं तो आपके लिए क्या करेंगे। आज हम मौजूद हैं झांसी जिले के गरौठा नगर पंचायत क्षेत्र में और यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं बहुजन समाज पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी सुशील कुमार विश्वकर्मा जी, सोनू विश्वकर्मा जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद सर आपका, जो आप हमारे नगर में पधारे हैं।
आज
bknews की तरफ पूरी टीम को आपको बहुत बहुत धन्यवाद देंगे, क्योंकि आप आए हैं यहाँ पे और यहाँ के मुद्दों और यहाँ की क्या समस्याएं हैं उनकी जानकारी के बारे में हम आपको जानकारी देंगे।
जी सोन सुशील जी, जैसा कि नगर पंचायत गरौठा है, काफ़ी पिछड़ा हुआ क्षेत्र माना जाता है। ऐसे में आपके क्या मुद्दे रहेंगे, जनता के बीच जाएंगे तो ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनको लेकर आप उन तक पहुंच रहे हैं?
नवीन जी, हमारे जो मुद्दे हैं, हमारे ऊपर जो पार्टी ने भरोसा जताया है, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय ही हमारा मुद्दा है। इस इसको लेके हम सभी वर्गों में जाते हैं और सभी वर्ग का हमें पूरा सहयोग मिल रहा है। और मेन बात यहाँ की जो मुद्दे की बात है, तो सबसे पहला मुद्दा है यहाँ पे एक स्थायी गौशाला नहीं है, जो नगर में जानवरों के लिए एक स्थायी गौशाला हमें निर्माण कराना है सरकारी ज़मीन पे। और दूसरा मुद्दा है शिक्षा के क्षेत्र में अभी तक हमारे यहाँ लड़कों के लिए इंटर का साइंस हाइट कॉलेज नहीं है, क्योंकि जब हमारे यहाँ साइंस हाइट कॉलेज नहीं है तो बच्चे गुरसां जाते हैं पढ़ने, झांसी जाते हैं मऊरानीपुर, जिससे काफ़ी परेशानी होती है। और तीसरा मुद्दा है हमारा कि नगर में साफ़ सफाई, अभी भी कुछ मोहल्ले ऐसे रह गए हैं जहाँ पे सड़क का निर्माण नहीं है, नालियाँ नहीं बनी हैं और पानी की व्यवस्था नहीं है। अगर आप नगर में जाएंगे तो गांधीनगर, सुभाष नगर मोहल्ले ऐसे हैं कि जहाँ पे पानी के लिए आज भी महिलाओं को आधा किलोमीटर और एक किलोमीटर दूर से पानी लाना पड़ता है। तो जब हमने अपने भ्रमण के दौरान पाया तो हमने ये देखा कि महिलाएं बहुत परेशान हैं और सभी ने हम लोगों से कहा कि अगर आप यहाँ आते हैं तो सबसे पहले हमारा काम यही रहेगा कि हम उनको पानी की समस्या से दूर निजात दिला पाएँ। हमारा ये मेन काम है। और अगला मुद्दा हमारा यहाँ पे जो लखेरी नदी है, बांध बांध बन बन जाने के कारण वहाँ का पानी रोक दिया है, जिससे वो पूरा पानी प्रदूषित हो गया है। हमारा मेन मुद्दा रहेगा कि उस बांध में जल विभाग के माध्यम से उसमें गेट लगवाने का काम करेंगे, जिससे उसकी गंदगी की साफ़ सफाई समय समय पर होती रहेगी और साफ़ पानी बरसात में उसमें भर जाया करे, जिससे आम जनमानस और जानवरों को पानी पीने के लिए एक सही व्यवस्था मिल जाए।
जी।
और एक मुद्दा और है स्वास्थ्य को लेके, हमारे यहाँ की महिलाएं, बुजुर्ग और बच्चों को लेके एक हम ओपन जिम खोलने का पूरा प्रयास करेंगे। एक स्वस्थ जीवन शैली हमारे यहाँ होना चाहिए। ये हमारे मुद्दे हैं, इनको लेके हम नगर में जा रहे हैं जनता के बीच में, और जनता का हमें भरपूर प्यार और आशीर्वाद मिल रहा है।
सोनू जी, कुछ ऐसी बातें होंगी जो नगर पंचायत गरौठा में आपको लगता है कि पिछले कार्यकाल में हो सकती थी और वो अभी नहीं हुई, ऐसे कौन-कौन सी, जैसे आपने बताया मूलभूत चीजों के लिए आप काम करेंगे, अमूमन मुद्दे रहते हैं, लेकिन ऐसे ऐसा और क्या है जो हो सकता था लेकिन नगर पंचायत गरौठा के लिए कभी सोचा नहीं गया, जो आपने सोचा है?
नवीन जी, हम आपके माध्यम से कहना चाहते हैं कि हमारे उत्तर प्रदेश और देश में डबल इंजन की सरकार चल रही है और तीसरा इंजन यहाँ की नगर पंचायत का था। नगर पंचायत के निवर्तमान चेयरमैन भी भाजपा को ही बिलोंग करते हैं और उन्होंने इन मुद्दों को ध्यान नहीं दिया है। हमारी नगर की जनता पिछले कई वर्षों से लगातार परेशान है और इसके लिए हम प्रयासरत हैं और अगर हमें आशीर्वाद मिलता है तो हम सबसे पहले पेयजल की व्यवस्था, सड़कें और बिजली को सुचारू रूप से यहाँ नगर में संचालन कराने का काम करेंगे।
इसके अलावा हमने देखा है कि आपके नगर में पार्क जैसी चीज़ें नहीं है, बच्चों बुजुर्गों के लिए या बच्चों के लिए घूमने टहलने, इन सब चीज़ों की आ, कोई व्यवस्था नहीं है, इस बारे में कुछ सोचा है?
ये भी एक बहुत गंभीर मुद्दा है, क्योंकि आज के वातावरण में स्वच्छ हवा बहुत महत्वपूर्ण है। इसके लिए हमने सोचा है कि अगर हमें आशीर्वाद मिलेगा तो हम एक पार्क बनाएंगे, उसमें एक ओपन जिम भी रहेंगे, जिससे हमारी महिलाएं और हमारे पुरुष और बच्चे सुबह शाम अपना उसमें एक्सरसाइज करेंगे और जिससे कि वो अपना स्वस्थ रह सकें। ये हमारे मुद्दे हैं।
सुशील जी, मेरा एक सवाल और भी है, जैसे इस समय प्रदेश में योगी की और देश में मोदी की लहर है, भारतीय जनता पार्टी अपने आप को सबसे ऊपर बताती है। आप
इस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो गरीबों के, दलितों के और पिछड़ों की बात करती है। बाकी दल तो बात तो सबकी करेंगे, लेकिन काम नहीं करना चाहते हैं। अगर आप ज़मीनी हकीकत पे जाएंगे तो आज दलित और गरीब और पिछड़ा वर्ग बेहद परेशान है, चाहे वो भ्रष्टाचारी को लेके हो, चाहे वो किसानों के मुद्दे हों। अभी पिछले दिनों खाद के सीजन में हमारा किसान बेहद परेशान रहा है और डबल इंजन की सरकार बोलती है कि सभी जगह सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन नहीं चल रहा है। आप मौरानीपुर में आपने देखा होगा कि खाद को लेके पुलिस प्रशासन लगाया गया। क्या किसान हमारे अपराधी हो गए हैं कि जिसके लिए आप खाद को आप पुलिस लगा रहे हो?
इन सब मुद्दों को लेके हम लोग नगर में जा रहे हैं कि हमारा किसान किसान प्रधान देश है हमारा, और किसानों को अगर खाद नहीं मिलेगी तो क्या खाएंगे और क्या खिलाएंगे दूसरों को। इन्हीं मुद्दों को लेके बहुजन समाज पार्टी आज नगर में और सभी जगह चुनाव लड़ रही है। सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के मुद्दे पे हम लोग काम कर रहे हैं और बहन जी का बहुत बहुत धन्यवाद है शीर्ष नेतृत्व का, जो हम जैसे अति पिछड़े समाज के वर्ग के लोगों को आज यहाँ पे अध्यक्ष पद के लिए टिकट दिया है। हम इनका पुनः धन्यवाद देना चाहते हैं बहन जी का और बहुजन समाज पार्टी का, और हमें आशीर्वाद मिलता है तो हम इसी तरह काम करेंगे और हमेशा पार्टी में समर्पित कार्यकर्ता के तौर पर एक अपनी पहचान बनाएंगे। धन्यवाद।